hello friends, मैं रेनू आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, देख रहे हैं ना आप क्या आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो दोस्तों, मैं आज मैं आपको नहीं बताऊंगी कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। आज मैं इसको सीक्रेट रखती हूँ, आज मैं नाम नहीं बताऊंगी, आज मैं आपको बताती जाऊंगी और आप देखते जाइएगा। तो पहले मैं नहीं बताऊंगी कि मैं आज क्या बना रही हूँ। आज मैं बहुत ही बढ़िया चीज़ बनाऊंगी, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार। तो उससे पहले, बनाने से पहले अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आपको मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपी देखने को मिलेंगी और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए आइए दोस्तों, बना लेते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी। देखने में ही काफ़ी यमी लग रही है, काफ़ी लग रही है, तो खाने में और बनाने में तो काफ़ी टेस्टी लगेगी। तो आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाइएगा जैसे जैसे मैं बनाती हूँ। चलिए बना लेते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी, फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, उसके लिए मैंने यहाँ पे सामान पहले से रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे ये देखिए सामान रेडी है, सब्जी मैंने कट करके रख ली है पहले से। तो ये देखिए सूजी ली है मैंने एक कटोरी सूजी बारीक वाली ली है, मटर के दाने लिए हैं मैंने, और ये शिमला मिर्ची है जो मैंने बारीक चॉप कर ली है, आधी शिमला मिर्ची है। और ये गाजर है वो भी मैंने बारीक चॉप कर ली है, वो भी आधी है गाजर। और ये दो मैगी के पैकेट हैं, यीपी मैगी के, काफ़ी टेस्टी लगती है यीपी मैगी। तो आज मैं कुछ अलग रेसिपी लेके आई हूँ आप सभी के सामने, आप बस देखते जाइए और बढ़िया सा ही आज मैं आप सभी के सामने रेसिपी तैयार करूँगी। तो ये पैकेट है, हम इसको बाद में यूज़ करेंगे। पैकेट को हम खोल के, ये पानी मैंने बॉईल करने रख दिया था, तो पानी हमारा बॉईल हो रहा है, तो उसी में हम इस मैगी को डाल देंगे। मैगी को मैं यहाँ पे इस तरीके से तोड़ के डाल रही हूँ। तो मैगी को हम बॉईल कर लेंगे। यहाँ पे हमने मैगी डाल दी है। तो चलिए दोस्तों, मैगी हमारी बॉईल हो रही है। तो यहाँ पे मैं एक बाउल ले लेती हूँ, उसमें एक कटोरी मैंने सूजी ले ली है, इसमें हम बाउल में डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्ची, और इसमें जो गाजर काट के रखी थी वो डाल देंगे, और ये मटर के दाने, और फिर इसमें मैं डालूँगी छोटी एक कटोरी दही। दही डाल दिया है हमने इसमें। अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, फिर इसके बाद आधी चम्मच ब्लैक पेपर, और अब हम इसमें डालेंगे मैगी मसाला। जैसे कि मैंने बताया था आपको, उसको हम बगल में उठा के रख देंगे। तो अब यूज़ करेंगे मैगी मसाले को हम। तो यहाँ पे मैंने दोनों पैकेट मैगी मसाले के इसमें डाल रही हूँ।
तो टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा और बहुत ही बढ़िया बनेगी। बच्चे को क्या, बड़ों को क्या, बूढ़ों को भी पसंद आएगी ये रेसिपी। तो देखिए दोस्तों, ये जो मैगी मैंने बॉईल की थी उनको मैंने निकाल ली है और मैगी ठंडी है, उसको अब मैगी को मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको मैं थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इसमें ये बैटर रेडी कर लूँगी। अच्छे से मिला लेंगे हम इसको। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा ही पानी डालें जिससे हमारा ये बैटर गीला नहीं हो जाए। तो इसको हम उतना ही पानी डालेंगे और इतना ही हम मिलाते जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसको मैं रख दूँगी पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे, क्यों सूजी फूलेगी इसलिए इसको हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। फिर उसके बाद हम बनाएंगे बढ़िया सी सीक्रेट रेसिपी। तो देखिए यहाँ पे हम इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करके रख देते हैं। फिर उसके बाद हम बनाएंगे। आप भी ज़रूर बनाइएगा सुबह के नाश्ते में, शाम को कभी भी बना के ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत टेस्टी लगेगी। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने ले लिया है अप्पे का सांचा। फिर इसके बाद हम इसमें डालूंगी, इसमें हम ऑयल ऐड कर देंगे। यहाँ पे देखिए ये सांचे में हम इसमें ऑयल डाल रहे हैं। यहाँ पे अब गैस पे हमने चढ़ा दिया है। इसको थोड़ा हम गर्म होने देंगे, उसके बाद हम इसमें अपने ये बैटर डालेंगे। उससे पहले हम क्या करेंगे, अब हम बनाने जा रहे हैं तभी हमने इसमें डाला है थोड़ा सा खाना सोडा। इसको हम मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिला के उसी के बाद हम अच्छे से जब अच्छे से मिल जाए ये, उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है, बैटर भी मिल चुका है। तब अब इसमें हम सांचों में इस तरीके से सभी में ये रख देंगे। यहाँ पे इसमें भी रख दिया है हमने। अब सभी में इसी तरीके से हम इसको रख देंगे ऐसे, और इसको धीमी आंच पे सिकने देंगे, ढक के नहीं, खुले ही इसको हम पकने देंगे। अब ये देखिए यहाँ पे ये सिक रहे हैं। देखिए देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप सभी को ये मेरी मैगी बॉल्स की रेसिपी कैसी लगी है दोस्तों। तो हाँ दोस्तों, इस रेसिपी का नाम है मैगी बॉल्स। बहुत टेस्टी मैगी बॉल्स हमारी बन रही हैं। ये देखिए अब एक तरफ से ये सिक चुकी हैं। देखिए वाह what a tasty, वो बहुत टेस्टी बनी है, बहुत देखिए, देखने में ही काफ़ी यमी लग रही हैं। अब इसी को हम सभी को इस तरीके से पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी इसी तरीके से धीमी आंच पे पकने देंगे, जिससे हमारी ये क्रिस्पी बन के रेडी होंगी ऊपर से और अंदर से बढ़िया सी सॉफ्ट। यहाँ पे देखिए ये हमने सभी को पलट लिया है और दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से इसको सिकने देंगे धीमी आंच पे। फिर उसके बाद इसको हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म। आपके घर में कोई भी मेहमान आ जाए तो आप उनको भी बना के खिला सकती हैं। काफ़ी तारीफ़ होगी आप लोगों की अगर आप इस तरीके की रेसिपी अपने मेहमानों को खिलाएंगी। एक बार खिलाएंगी तो वो यही कहेंगे वाह, बार बार यही कहेंगे हाँ बहुत टेस्टी रेसिपी बन के रेडी है, यही खाएंगे वो भी बार बार। तो ये देखिए दूसरी तरफ भी हम सेक रहे हैं, इस तरीके सेक के हमारी रेडी होगी मैगी बॉल्स। इसको धीमे आंच पे ही सेक रहे हैं हम। तो चलिए अब ये बन के रेडी हो चुकी हैं, तो क्यों ना इसको सर्व किया जाए। ये देखिए मैगी बॉल्स बन के रेडी हो चुकी हैं, गर्मा गर्म देखने में काफ़ी यमी लग रही हैं दोस्तों। तो आप भी अपने घर पे दोस्तों ज़रूर बनाइएगा प्लीज़, मैं कहती हूँ बहुत टेस्टी बन के रेडी हुई हैं। अब सबको हम इसी तरीके से प्लेट में सर्व कर लेंगे, गर्मा गर्म खाने के लिए रेडी है। आप भी बनाइए, हमें बताइए आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी है। अगर अच्छी लगी हो तो मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे ऐसे ही कमेंट करके बताते रहें जैसे कि बताते हैं। अब इसको खाइए सॉस से, काफ़ी यमी बन के रेडी हैं। इसको आप हरी चटनी से भी खा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। बहुत टेस्टी बन के रेडी हैं गर्मा गर्म। देखिए मैं इसको आपको दिखाती हूँ। ये देखिए वाह, देखने में यमी लग रहे हैं, बहुत मज़ेदार लग रहे हैं। ये देखिए बन के रेडी हैं बिल्कुल गर्मा गर्म। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं हम सभी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.